रामचरित मानस की लोगप्रिय चौपाईयों का अर्थ और उससे संबंधित कथा जाननी के लिए सब्सक्राइब करें यूट्यूब चैनल हमारी संसकार जैस्त्रीराफ रामचरित मानस प्रत्यक भारती के जीवन का अभिनन्ग है रामचरत मानस की चौपाईयां प्रतेक भारती नित्य कहते और सुनते हैं इस चैनल के माध्यम से हम आपको रामचरत मानस की चौपाईयों की बारे में बताएंगे यह चौपाई किसने कही, किससे कही, क्यों कही, इसकी कथावी विस्तार से समझाएंगे यदि हमसे कुछ तुरुटी होती हो तो कृपया हमें कमेंट बॉक्स में अवस्या उगत करा है तो आज की चौपाई है यह चौपाई बालकान में भगवान शिव ने माता पार्वती से कही है शिव विवाह के पश्या क्रपा के धाम भगवान शिव जब कैलाश परवत पर विराजबान थे तो माता पार्वती उनके पास गई भगवान शिव ने उनका बहुत आधर सतकार किया और अपनी वाई और बैठने के लिए आसन दिया पार्वती जी प्रसन्म होकर शिव जी के पास बैठ गई उन्हें अपने पिछले जन्म की कथा इसमरन हुआई शिर्जी का अपनी उपर प्रेंद देखकर पार्वती जी ने हसकर पूछा कथा जो सकल लोक हितकारी सोई पूछन चहसेल कुमारी हे नात जो कथा सम लोगों का हितकरने वाली है उसे ही मैं पूछना चाहती हूँ हे प्रभु आपसने रगुनाजी की नाना ब्रकार की कथा कहकर मेरा अज्ञान दूर कीजिये पुनी प्रभु कहू राम अवतारा बाल चरित पुनी कह हूदारा शी राम चन जी के अवतार अर्था जन की कथा कहिए तद्धा उनका उदार बाल चरत्र बतलाईए जिस प्रकार उन्होंने जानकी जी से विवाह किया और प्रिया बतलाईए कि उन्होंने राजी का त्या क्यों किया बन बस कीने चरत उपारा कह हूद नाथ जिमी रावन मारा हे नाथ उन्होंने वन में रहकर जो अपार चरत्र किये तथा जिस तरह रावन को मारा वह कहिए राज बैठी की नहीं वहु लीला सकल कह हूँ संकर सुख सीला हे सुख स्वरूप संकर फिर आप उन्हों सारी लिला को कहिए जो उन्होंने राज सन्यासन पर बैठ कर की थी माता पारपती की सहज सुंदर और चल रहत प्रशन सुनकर सुख जी बहुत प्रसंद हुए हर ही राम चरित सब आए प्रेम पुलक लोचन जल छाए श्री महादेव जी के हिरदय में सारी राम चरित रावे प्रेम के मारे उनका शरीर पुलकित हो गया उन नित्रों में जल भराया बंदव बाल रूप सुए रामू सब से धिशुलब जपत जशुनामू वे भगवान श्री रामचंद्र जी के बाल रूप की वंधना करते हैं जिनका नाम जबने से सब सिद्धियां सहजी प्राप्त हो जाती हैं मंगल भवानया मंगल हारी मंगल के धाम अमंगल के हरने बाले स्री दसरत जी के आंगन में खेलने वाले बाल रूप स्री रामचंद्र जी मुझ पर क्रबा करें कर प्रनाम राम महित्र पुरारी हरशी सुधा समगिरा उचारी त्रपरा सुर्का वद करने वाले भगवान शेव शी रामचंद्र जी के चड़नों में प्रणाम करके बहुत ही मधुरवानी में बोले हे गिर्राज कुमारी पार्वती तुम धन्य हो धन्य हो तुम्हारे समान कोई दूसरा उपकारी नहीं है पूछे हु रगुपति कथा प्रसंगा सकल लोक जग पावनिगंगा जो तुमने शी रगुनाज जी की कथा का प्रसंग पूछा है जो कथा समस्त लोकों के लिए जगत को पवित्र करने वाली गंगा जी के समान है तुमने जगत कल्यान के लिए ही ये सारे प्रसंग पूछे हैं तो हे पार्वति सुनो इस प्रकार भगवान सिव ने स्री राम जी की पूरी कथा विस्तार पूर्वक मतब पार्वति जी को समझाते हुए कही भगवान सिव से पहले सी राम कथा रिसी यागवल की जी ने भरद्वाज मुनी से कही सी काग भुषुन्डी जी ने भगवान सी विष्णू के सेवक और वाहन सी गरोड़ी से कही तदा कल्यूग में गोस्वामी तुलसिदा जी ने संद जनों को यह कता सुनाई सुठी संदर समवाद बरा बिर्च बुद्धी विचारे ते यह पावन सुभग सरा गाट मनोहर चार यो रामा गाट मनोहर चार इस वकार रामचरित मानस में चार अत्यन्त सुन्दर और उत्तम संबाद रचे हैं भुशुंडी गरोड़, शिव पारवती, याग्यो अल्खी और भरद्वाज, तथा तुलसिदाची और संद वही इस पवित्र और सुन्दर कथा रूपी सरोवर की चार मनोहर घाट है से रामचरित मानस की यह कथा आपको कैसी लगी हमें कमेंट बॉक्स में अवर्श्य अउदत कराएं अगली चौपाई और अगली कथा के लिए हम अगले अपिसोड में मिलेंगे तब तक के लिए जै श्री रा